इस क्रिया कलाप के लिए हमें चाहिए अंकुरित बीजों के कटे हुए मुलांकूर जो यहां पर रखे हुए वाच ग्लास में इसी सबसे पहले हम एक स्लाइट पर लेते हैं इसमें पानी के एक बून डाल देंगे ताकि यह सूख न जाये कुछ इस प्रकार से इसे अभिरंजित करने के लिए हमें आलता, साही या सेफरेनी जो भी आपके पास उपलब्ध हो उसका आप यूज कर सकते हैं जैसे यहां पर मैंने सेफरेनीन का यूज किया है ताकि हमको कोशिकाय रंगिन दिखाई दे इसके लिए हम इसको सेफरेनीन से अभिरंजित करते हैं अब हम इसे इसमें एक बून ग्लिसरेन की डालेंगे अब इसे निडल की साहता से कवर स्लिप से ढख देंगे कवर स्लिप से ढखते समय हमें ध्यान देना है कि इसमें हवा के बुलबुले प्रविश्न करें इसलिए से हम धीरे धीरे ढखते हैं धकने के बाद हम इसे हलका गरम करेंगे कुछ इस तरीके से हम इसे हलका सा गरम करेंगे यह हलकी गरम हो चुकी है अब इसे हम हटा देते हैं और निडिल या ब्रश की साहता से हम इसको दबाएंगे कवर स्लिफ्ट के बाहर निकले हुए सेफरनीन को हम ब्लोटिंग पेपर के साहता से पोच लेते हैं अब हम इसे सुक्षमदर्शी में देखेंगे इसमें कोशिकाओ का अलोकन करेंगे कि मुलांकुरों की कोशिकाओ हमको किस प्रकार से दिखाई दे रही है पौधों की वृद्धी के लिए जो कोशिकाओ आवश्यक होती है वो मुलांकुरों की शिर्ष भाग पर उपस्तित होती है जिसे हमने स्लाइड में देखा